गुद मॉर्निंग दियर स्टुटें, तोडे आई विल बी एक्स्प्लेणिंग एक्सराइस दू कोश्चिन नमबर ए, अरेंज इन कॉलम एंड सब्ट्रेक्ट इन नूट्बुक, हमें इन नमबर्स को अरेंज करना है और सब्ट्रेक्ट करना है सीधर फर्स्ट कोश्चिन, 983 सब्क्राइब 461, फर्स्ट अफॉल यू काउंटे डिजेट्स, 123 और 123, तो फर्स्ट अफॉल, हाउ मैने डिजेट्स इन 3, हंड्रेट्स में होती है कित्ती डिजेट्स होती है, हंड्रेट्स में 3, तो 1, 10 and 100, तो यू राइट दाउन फर्स्ट अफॉल, 1, 10 and 100 3 is 1, 8 is 10, 9 is 100, 1 is 10, 4, 6 is 10, and 4 is 100, and then you subtract it 3 subtract 1, 2, 8 subtract 6, 2, and 9 subtract 4, 5 See the next question, 568 subtract 345, और दोनों नम्स में इसमें डिजेट्स किती है, 3 ती, और हाउ मैने डिजेट्स इन 100, 3 तो फर्स्ट अफॉल, यू राइट आउन, 1, 10 and 100, 8 is 1, 6 is 10, and 5 is 100, 4, 5 is 10, 4 is, sorry, 5 is 1, 4 is 10, and 3 is 100 Then you subtract it, 8 subtract 5, 3, 6 subtract 4, 2, and 5 subtract 3, 2 See the next question, this question is subtract, 1110 and 1, 7 subtract 5, 2, 8 subtract 0, 8 यदि हम किसी भी डिजेट्स में से 0 subtract करते हैं, तो वही itself नम्बर आता है For example, 9 subtract 0, 9, 5 subtract 0, 5, then 8 subtract 0, 8, 6 subtract 3, 3, and 8 subtract 7, 1 Do question number A and B in your notebook, thank you